हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और WandaVision का फोर्थ एपिसोड अब हमारे सामने आ चुका है। ट्रस्ट मी गाइस, दो तीन एपिसोड देखने के बाद में जो फोर्थ एपिसोड था, this was mind blowing. इतने सारे मन में जो क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे अब खत्म हो चुके हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल चुके हैं और अब हमें पता चल चुका है शायद कि इस सब के पीछे कौन है। काफी लोग कह रहे थे मफिस्टो है, लेकिन इस शो के हिसाब से, इस एपिसोड के हिसाब से वो है वांडा। लेकिन इसके बारे में हम करेंगे बाद में बात। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पूरे एपिसोड में क्या हुआ। इस तरह की वीडियो अलग से आएगी। This episode was mind blowing. So without wasting any more time, let's begin the video. सबसे पहले एपिसोड की शुरुआत होती है, हमें दिखाया जाता है कि मोनिका रैम्बो का पास्ट क्या है। हमें पता है कि उसकी मां मारियो रैम्बो हमारी कैप्टन मार्वल की बहुत ही अच्छी फ्रेंड थी। हम शुरुआत के अंदर देख सकते हैं कि हमारे थानोस के स्नैप से वो एक्चुअली में डस्ट बन गई थी और अब वो ब्लिप के बाद में जो कि हल्क की स्नैप थी उसके बाद वापस आ चुकी है। वो आती है अपने बेड पे देखती है, मतलब साइड में बेड पे देखती है, वहां पर उसकी माँ उसको नहीं मिलती, तो वहां पे वो हॉस्पिटल के पूछताछ करती है कि मेरी माँ कहाँ है। उसके बाद सारे के सारे हॉस्पिटल के अंदर तहस नहस हो रखा है सब कुछ और यहाँ पे तबाही सी मची हुई है एक तरह का, क्योंकि लोग जो है वो ब्लिप होकर वापस आ रहे हैं। तो डॉक्टर्स को नहीं पता क्या करना है, लेकिन ये वही इवेंट है जो कि हमने स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम के अंदर देखा था। यानी जितने लोग डस्ट हो गए थे अब वो सारे के सारे वापस आ चुके हैं क्योंकि हल्क ने कर दी है स्नैप। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो मोनिका रैम्बो है वो अपने एक डॉक्टर को पकड़ती है और उसको बोलती है कि मेरी माँ कहाँ है, और डॉक्टर से एक्सप्लेन करती है कि तुम्हारी माँ ऑलरेडी मर चुकी है और तुम जब से गायब हुई हो तब से ही तो उनको कैंसर हो गया था और वो मर चुकी है। तो यहाँ पे मोनिका जो है वो डेफिनेटली इस बात को समझ नहीं पा रही कि एक्चुअली में हो क्या रहा है, और हम तो भाई ये ऑलरेडी जानते हैं कि एक्चुअली में हो क्या है। थानोस ने स्नैप की थी, अब वो स्नैप अंडू हो गई है, तो मोनिका रैम्बो हमारी वापस आ चुकी है। This looks amazing. इस समय ये पता चलता है गाइस कि मोनिका रैम्बो की बैक स्टोरी क्या है। हमें उसके बारे में अभी कुछ भी नहीं दिखाया गया था, लेकिन now we finally know about it कि इसकी बैक स्टोरी में एक्चुअली में चल कर रहा था। उसके बाद हम देख सकते हैं मोनिका रैम्बो जाती है स्वॉर्ड के हेडक्वार्टर में और यहां पर वो ऑलरेडी काम कर रही थी, यानी इस शो के इवेंट से पहले ही मोनिका रैम्बो जो है वो स्वॉर्ड के अंदर काम कर रही थी। स्वॉर्ड को एक एजेंट जो है वो उसको एक्सप्लेन करता है कि तुम्हारी मां ने ही इस प्लेस को शुरुआत करने की कोशिश की थी, और जो एजेंट है वो एक तरह का एक मिशन देता है कि न्यू जर्सी में एक मिशन है वो आपको करना है और वहां जाके पता करो कि एक्चुअली में चल क्या रहा है। और यहाँ से हमारी मेन कहानी शुरू होती है, क्योंकि हम जानते हैं कि न्यू जर्सी के अंदर ही वेस्ट व्यू नाम का जो टाउन है वहीं पर वांडा ने सब कुछ किया है, और यहाँ से हमारा मेन एपिसोड शुरू होता है which looks amazing. अभी तक हमें सिर्फ और सिर्फ ये दिखाया गया कि मोनिका रैम्बो का इंट्रोडक्शन कैसे है, स्वॉर्ड अभी यहाँ पे काम कर रही है या नहीं कर रही है, और किस तरह से सारी की सारी चीजें मैनेज होती है। तो शील्ड भी है, अब स्वॉर्ड भी है हमारे पास में, सो this looks amazing. बहुत सारे कैरेक्टर ऐसे भी हैं स्वॉर्ड के अंदर जो हमने पहले कभी नहीं देखे थे, but we will talk about them later. अभी बात करते हैं मेन कहानी की। जैसे ही मोनिका रैम्बो को वो जो हमारा एक तरह का जो मिशन है वो मिल जाता है तो वो जाती है वेस्ट व्यू। अब वहां पहुंचने के बाद में उसको वहां पे बहुत सारे लोग मिलते हैं और वहां पे हमें एक पर्सन पता चलता है जिसका नाम है jimmy woo, जो कि हमने एंटमैन मूवीज के अंदर भी देखा था। तो jimmy woo वहां पे पहुंचता है और डेफिनेटली यहाँ पे जो मोनिका रैम्बो है वो दोनों मिलते हैं। और jimmy woo यहाँ पे एक बहुत ही अमेजिंग चीज करता है जो कि आपने शायद नोटिस नहीं की होगी, वो ये है कि Ant-Man and the Wasp movie के अंदर जब एंटमैन अब जादू दिखा रहा होता है तो जिमी बोलता है ये आपने कैसे किया।
How'd you do it, Scott? Do what?
The card trick.
और उसी जादू का इस्तेमाल करके कार्ड रिवील करता है अपना और वो मोनिका रैम्बो को देखता है और यहाँ पे मोनिका थोड़ी सी हंसती हुई देखने को मिल सकती है। तो जिमी वो डेफिनेटली यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहा था और उसको भी अब थोड़ा थोड़ा मैजिक आ गया है। हम देख सकते हैं दोनों मिलते हैं और यहाँ पर जो जिमी वो है वो एक्सप्लेन करता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ चल रही है। हम देख सकते हैं टाउन के आगे साइन लगा है वेस्ट व्यू का, लेकिन जब वो दोनों दोनों पुलिस ऑफिसर से बात करते हैं तो पुलिस ऑफिसर उनको एक्सप्लेन करते हैं कि वेस्ट व्यू नाम का कोई भी टाउन नहीं है, टाउन का नाम है ईस्ट व्यू, यानी वांडा ने ईस्ट व्यू का नाम चेंज करके वेस्ट व्यू कर दिया या फिर उसी जैसा सेम एक और टाउन बना दिया है जिसका नाम है वेस्ट व्यू। तो हम देख सकते हैं बहुत ही अच्छी चीज है और बहुत मजा आता है और काफी सारे डायनामिक पता चलते हैं शो के। उसके बाद हम देख सकते हैं दोनों इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पे हम डेफिनेटली वो सीन देख सकते हैं जो कि हमने कल के क्लिप में देखा था। मोनिका रैम्बो डेफिनेटली यहाँ पे हम क्या करने वाली है उसको पता चलने वाले कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। तो वो क्या करती है, अपनी गाड़ी में से स्वॉर्ड के डब्बे में से यानी बॉक्स में से एक कॉप्टर निकालती है या एक तरह का ड्रोन निकालती है और उस ड्रोन को कोशिश करती है कि वो अंदर चला जाए। अब वो आप ड्रोन देखना, उसकी जो पंखड़ियां हैं वो डेफिनेटली वही पंखड़ियां हैं जो वांडा ने पकड़ी थी, यानी वांडा के पास जो ड्रोन पूछा था वो यही था, लेकिन इसका कलर है वो है ब्लू, लेकिन अंदर जाके रेड हो जाएगा, जिसके बारे में एक्सप्लेनेशन आपको बाद में दी गई है। बेसिकली इस टाउन में जो भी चीज जाती है वो रेट्रो हो जाती है, तो अगर आप कोई नई मॉडल की कार भेजेंगे तो वो पुराने मॉडल की बनके उस साइड निकलेगी, जो कि हमें ऑलरेडी पता चल जाता है आने वाले सीन्स के अंदर। हम देख सकते हैं दोनों जब वो ड्रोन उड़ाते हैं तो ड्रोन जो है वो गायब हो जाता है और यहाँ पे जो हमारी जेलेडिन का कैरेक्टर है यानी मोनिका रैम्बो फाइनली वो टच करती है इस वॉल को, उसको पता चलता है कि यहाँ पे किसी तरह की एनर्जी शील्ड है। वहां पे जिमी उसको मना कर रहा होता है कि टच मत करो, टच मत करो, लेकिन जो मोनिका की क्यूरियोसिटी है वो उसके ऊपर हावी हो जाती है और वो उसको टच करते करते उसके अंदर ही चली जाती है और जिमी वो देखता रह जाता है कि एक्चुअली में जो कैप्टन रैम्बो थी वो गई कहाँ। और यहाँ पे ये सीन बहुत ही अमेजिंग है। इससे हमें पता चलता है कि इस टाउन में जो भी आता है वांडा की रियलिटी का मैजिक का इस्तेमाल करके वो सारे के सारे लोग उस रियलिटी का पार्ट बन जाते हैं। सो this looks amazing. उसके बाद हमें दिखाई जाती है हमारी डार्सी लुइस, जो कि हमने बहुत सालों बाद देखी है, मतलब लास्ट जो हमने देखी थी वो देखी थी थॉर the dark world के अंदर, and she is back. Definitely यहाँ पे जो है उसने अपनी एक्सपर्ट जो एक्सपर्टीज है वो बहुत अच्छी कर ली है, अपनी जो साइंस की जो फील्ड है वो भी बहुत अच्छी कर लिया है और उसको भी वहीं भेजा जा रहा है। यानी स्वॉर्ड वालों ने जो एक हेडक्वार्टर बना लिया है वहां पे वेस्ट व्यू के बाहर में, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे अब उनको जरूरत पड़ने वाली है काफी सारे लोगों की, तो हमारी डार्सी लुइस को भी बुलाया गया है ताकि इन्वेस्टिगेशन करी जा सके। और हम देख सकते हैं कि आसपास बहुत सारे पैरामीटर बना दिया गया है उस टाउन के आसपास और बार बार ड्रोन भेजे जा रहे हैं ताकि पता कर सकें एक्चुअली में चल क्या रहा है। अभी तक उसके अंदर कोई गया नहीं है, इसलिए ये बताना कि उसके अंदर एक्चुअली में चल क्या रहा है पॉसिबल नहीं है। हम देख सकते हैं डार्सी लुइस आती है और अपना काम शुरू कर देती है। थोड़े ही समय बाद डार्सी लुइस समझ जाती है कि कुछ ना कुछ कॉस्मिक रेडिएशन है जिसकी वो एक्सपर्ट है। वो यहाँ पर क्या करती है, कॉस्मिक रेडिएशन में से डेफिनेटली जो एक ब्रॉडकास्ट सिग्नल आ रहा था उसको आइसोलेट करके एक टीवी पर प्रोजेक्ट करती है और डेफिनेटली यहाँ पर जो हो रहा है अंदर वो हमें देखने को मिल जाता है। प्रीवियसली हम भी ये बात सोच रहे थे कि एक्चुअली वो देख कैसे पा रही है, तो फाइनली ये चीज पता चल चुकी है कि जो ब्रॉडकास्ट सिग्नल आ रहा था उसी को जब उसने कन्वर्ट करके टीवी में डाला उससे हमें वो सीन पूरा पूरा अब दिखने लगा। तो और फर्स्ट एपिसोड के एंड में जो हमने हैंड देखा था वो भी डार्सी लुइस का था, ये भी हमें पता चलता है। This looks amazing. सो और धीरे धीरे वो टीवी चैनल को देखकर पूरे के पूरे एपिसोड को देखकर पता लगा लेती है कि एक्चुअली में इस रियलिटी में कौन से लोग फंसे हुए हैं और हम काफी चीजों के बारे में जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें दिखाई जाती है हमारे मिस्टर एंड मिसेस हार्ट की फोटो, जिनका रियल नाम एक्चुअली में कुछ और है।
उनका नाम है Todd and Sharon Davis. Actually में वो हस्बैंड वाइफ हैं, लेकिन उनका नाम कुछ और है, लेकिन वांडा की रियलिटी में वो कहे जाते हैं मिस्टर एंड मिसेस हार्ट के द्वारा। उसके बाद हमें दिखाया जाता है अभिलाष टंडन, जो कि इस रियलिटी के अंदर नॉम के नाम से जाना जाता है, जो कि हमने ऑलरेडी दो तीन एपिसोड के अंदर देखा हुआ है। उसके बाद है नया इजेबल, जो कि है एक मतलब ये लेडी है, आपने डेफिनेटली सेकंड एपिसोड में इसको देखा होगा। उसके बाद हम देख सकते हैं जॉन कॉलिन, जो कि अभी विजन और वांडा का नेबर है, यानी जिसको विजन हर्ब बोलता है, उसका दोस्त है। एक्चुअली में उसका नाम हर्ब नहीं है, उसका नाम है जॉन कॉलिंस। तो ये और अमेजिंग बात है। लेकिन अगर आप गौर से देखेंगे तो पूरे पूरे बोर्ड पे आपको कहीं पे नहीं दिखेगा कि एग्नेस की कोई भी आइडेंटिटी है, यानी एग्नेस कहां से आई है अभी ना तो स्वॉर्ड जानता है, ना ही इस वेस्ट व्यू के या फिर ईस्ट व्यू के टाउन में उसकी कोई यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन हमें मिली है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे डेफिनेटली जो पोल थ्योरी चल रही थी कि भैया एग्नेस जो है वो हमारी एगथा हार्कनेस हो सकती है, सो मेरे ख्याल से अभी भी ये सच है, और हो सकता है कि स्वॉर्ड वालों को नहीं पता हो, लेकिन ये विच किसी और के लिए काम कर रही हो, और मुझे भी अब ऐसा ही कुछ लग रहा है। हम देख सकते हैं jimmy woo जो है, जो जो जानता है और जो जो उसको पता है वो एक बोर्ड पर लिखता हुआ जा रहा है। और अगर आप इस बोर्ड को गौर से देखेंगे तो आपको काफी चीजें पता चलेंगी, मतलब आप डेफिनेटली इस बोर्ड को पढ़कर जान सकते हैं कि काफी चीजें हैं जो jimmy woo जानता है और काफी चीजें हैं जो jimmy woo अभी टैकल कर रहा है, क्योंकि इसको ये चीजों के बारे में नहीं पता है। तो कुछ कुछ चीजों के बारे में आपको बताता हूँ, आप डेफिनेटली यहाँ पे देख सकते हैं कि उसने क्या क्या लिखा है। First of all left side में अगर आप देखेंगे तो वो देख सकता है कि जो लोकेशन है वो ट्रायंगुलेट की गई है वेस्ट व्यू के फाइव माइल रेडियस के अंदर, मतलब वेस्ट व्यू जो टाउन है उसका फाइव माइल का जो रेडियस है उसके अंदर ये सब चल रहा है। उसके बाद नीचे लिखा है who is behind this Skrulls. अब ऑब्वियसली आप ये जानते हो कि जो स्वॉर्ड है वो स्क्रल्स को जानता है, तो उनको ऐसा लग रहा है कि कई स्क्रल्स तो ऐसा नहीं कर रहे, तो यहाँ पर उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा रखा है क्योंकि उनको नहीं पता है। उसके बगल में लिखा है what we don't know, हमें कुछ क्या हमें नहीं पता। यहाँ पर लिखा है वाई हेक्सागोनल शेप, यानी अभी तक हमें हेक्सागॉन्स क्यों दिखाए जा रहे हैं। हमें भी ये जानना है कि भैया हेक्सागोन क्यों दिखाया जा रहा है, jimmy woo को पता चलेगा और हमें भी पता चलेगा। उसके नीचे लिखा हुआ है फेल अटेम्प्ट, कि क्या क्या उन्होंने अटेम्प्ट किए हैं और क्या क्या फेल हो गए हैं। तो नीचे लिखा है कि ड्रोन भेजे थे हमने बट वो वापस नहीं आए हैं। सो this looks amazing. और धीरे धीरे स्वाड के लोग मिलकर और jimmy woo के साथ मिलकर जितने भी लोग हैं उन सबकी आइडेंटिटी अब पता चल जाती है, और jimmy woo का जो बोर्ड है वो भरता रहता है, भरता रहता है और काफी चीजें वो ढूंढता रहता है और काफी चीजों के बारे में पता चलता रहता है कि एक्चुअली में चल क्या रहा है। उसके बाद हम देख सकते हैं जो बोर्ड है उसका थोड़ा सा बढ़ जाता है। उसके बाद दो तीन क्वेश्चंस और आ गए हैं what we don't know में। पहला है वाई सिटकॉम, कि एक्चुअली में वांडा की रियलिटी के अंदर सिटकॉम्स क्यों चल रही हैं। दूसरा है सेम टाइम एंड स्पेस, मतलब क्या ये जो चल रहा है वांडा की रियलिटी के अंदर उसमें टाइम एंड स्पेस है वो बिल्कुल सेम तरीके से काम कर रहा है, ये उनको नहीं पता है। और is vision alive, क्या एक्चुअली में विजन अलाइव है या नहीं है, we also want to know कि विजन अलाइव है या नहीं है। तो यही इसके बोर्ड पे लिखा है और ये भी ये जानना चाहता है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है fail attempts, again phone lines काम नहीं कर रही है, डेटा सिग्नेचर्स काम नहीं कर रहे हैं और ड्रोन जो भी भेजे थे वो भी काम नहीं कर रहे हैं। तो डेफिनेटली ये सब चीजें हैं जो कि jimmy woo यानी कि हमारा स्वॉर्ड जानना चाहता है, लेकिन अभी किसी को भी पता नहीं चल रहा है। उसके बाद जो है लोग पता करते रहते हैं कि अंदर जितने भी लोग फंसे हैं उनकी आइडेंटिटी क्या है और पूरा का पूरा बोर्ड बढ़ जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एग्नेस की अभी तक कोई भी आइडेंटिटी नहीं है, सारे लोगों के बारे में पता चल चुका है बट एग्नेस के बारे में अभी भी पता नहीं चला है। सारे के सारे लोग देख के और सारे के सारे जो आ, हमारे स्वॉर्ड के एजेंट है, एफबीआई के एजेंट है, वो ये बात देख के थोड़ा सा आश्चर्यचकित हो चुके हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन में आ चुके हैं कि इस रियलिटी में वांडा कैसे जिंदा है और सबसे बड़ी बात विजन कैसे जिंदा है, क्योंकि विजन तो मर चुका था।
डार्सी लुइस इस बात को एक्सप्लेन भी करती है कि वो ब्लिप नहीं हुआ था, वो स्नैप नहीं हुआ था, विजन तो मर गया था, लेकिन विजन इस रियलिटी के अंदर जिंदा कैसे है, और हमें आगे ही पता चलेगा कि विजन जिंदा है या नहीं है। उसके बाद हमें एक सीन में दिखाया जाता है कि जब डार्सी लुइस मॉनिटर कर रही होती है इस सिटकॉम रियलिटी को, हमें मोनिका रैम्बो दिखाई जाती है जेराल्डीन के कैरेक्टर में। तो यहाँ पे वो देख सकती है और वो jimmy woo से बात करके पता करती है कि एक्चुअली में ये इसके अंदर गई थी, लेकिन इसको कोई हुआ तो नहीं है कुछ। तो यहाँ पे डेफिनेटली jimmy woo है जो तैयार हो जाता है कुछ ना कुछ करने के लिए, और अब वो कुछ करने वाला है जिससे दोनों के अंदर का जो कनेक्शन है वो बताया जा सके और जो वांडा की रियलिटी में घुसने की बात की जा सके। और यहाँ पे अब जो डार्सी लुइस है थोड़ा सा काम पे लग जाती है। किसी तरह से वांडा की रियलिटी में एक सिग्नल भेजा जाएगा और अगर वांडा उसको सुन पाएगी तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है वांडा से पूछा जा सकता है कि एक्चुअली में चल क्या रहा है। तो jimmy woo तैयार हो जाता है और वांडा से बात करने की वो कोशिश करता है। तो डार्सी लुइस उसको बताते हैं कि जब मैं आपको बोलूँ तब उससे बात करने की कोशिश करना। यहाँ पे हम डेफिनेटली देख सकते हैं बहुत सारी चीजें होने वाली हैं। अब वही सीन आने वाला है जो कि हमने सेकंड एपिसोड के अंदर देखा था, और यहाँ पे हमें पता चलता है कि jimmy woo ये बात समझ जाता है कि अब हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा क्योंकि वांडा से कनेक्शन बनाना ही बनाना है। इसी दौरान एक एजेंट आती है और वो jimmy woo और डार्सी को दिखाती है कि ये रहा वो ड्रोन जो हमने भेजा था। हम शुरुआत के अंदर देख सकते हैं कि जो ड्रोन था वो एक्चुअली में ब्लू कलर का था, उसमें कैमरा भी लगा हुआ था, लेकिन वो अंदर जाके सिर्फ और सिर्फ हेलीकॉप्टर बन गया। तो बेसिकली इस रियलिटी के अंदर जो भी चीज़ बाहर से अंदर आती है वो उसका पुराना वर्जन बन जाता है। यानी जब हमारी बड़ी कार जाएगी, यानी नई कार जाएगी तो वो अंदर जाके ओल्ड कार बन जाएगी, ड्रोन जाएगा तो अंदर जाके हेलीकॉप्टर बन जाएगा। और इसी तरह से जो आने वाले सीन्स के अंदर हम देख पाएंगे कि जो बी कीपर है, जो स्वॉर्ड का एजेंट है, जो कि प्रोटेक्टिव क्लोथ पहन के अंदर जाता है, वो अंदर जाके बी कीपर बन जाता है। तो डेफिनेटली वांडा की रियलिटी में जो भी चीजें जाएंगी वो थोड़ी सी ओल्ड बन जाती हैं, और उसका एग्जांपल हमने मोनिका रैम्बो के साथ भी देखा हुआ है। जैसे मोनिका रैम्बो इस रियलिटी के अंदर गई, उसी वक्त उसी वक्त उसका जो कैरेक्टर है वो जेराल्डीन के अंदर चेंज हो गया और वो 1950s, then 1960s and then 1970s का कैरेक्टर बन गई। वो रियलिटी जो अभी चल रही है उसका पार्ट नहीं रही। उसके बाद हम देख सकते हैं डार्सी और जो हमारा jimmy woo है एक प्लान बनाते हैं और डेफिनेटली यहाँ पे jimmy woo तैयार है अब वांडा से बात करने के लिए। और हमें वही सीन दिखाया जाता है अब दूसरे एंगल से, जिस समय डॉटी और साथ साथ हमारी वांडा बात कर रही होती है। तो दोनों हम देख सकते हैं यहाँ पे jimmy woo कोशिश करता है और वो बोलता है Wanda Wanda can you hear me. उसके बाद बोलता है Wanda Wanda who is doing this to you, क्या आपके साथ ये कौन कर रहा है। और वांडा यहाँ पर डेफिनेटली इस बात को समझ पा रही है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट आता है, वो ट्विस्ट ये है गाइस कि जैसे ही कुछ गलत होने वाला होता है एक ग्लिच हो जाती है और वो सीन कट जाता है, जो कि हमने सारे के सारे एपिसोड के अंदर देखा है। जब भी कुछ गलत होने वाला होता है एक्चुअली में जो रियलिटी है वांडा की वो खुद को सही कर लेती है, और यही होता है टीवी पे भी। तो पहली बात तो ये चीज वो नोटिस नहीं करते, डार्सी लुइस को लगता है कि ओके कोई प्रॉब्लम होगा, लेकिन अगली बार जब ये होता है तब ये बात समझ जाते हैं कि एक्चुअली में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है और इस रियलिटी को कोई ना कोई तो कंट्रोल कर रहा है। उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है उस बी कीपर वाले बंदे का जो कि सूट पहन के गटर में से निकलता है और वांडा कहती है नो। और यहाँ पे उसके बाद क्या हुआ उसके साथ में हमें नहीं दिखाया जाता, लेकिन स्वॉर्ड वाले उसका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन कुछ भी उसके बारे में पता नहीं चलता है हमें। उसके बाद हमें दिखाया जाता है सेवेंटीज वाला एपिसोड, यानी अब रियलिटी के अंदर सेवेंटीज का एपिसोड चल रहा है जहां पे हमारे बिली और टॉमी पैदा होने वाले हैं और डार्सी लुइस और jimmy woo इस एपिसोड को देख रहे हैं। और यहाँ पे डेफिनेटली जो है बहुत ज्यादा एक फनी सीन है, एक फनी वाइब हमें देखने को मिलती है, लेकिन थोड़ा सा सिनिस्टर ओवरटोन भी इस एपिसोड के ऊपर चल रहा है। हम देख सकते हैं यहाँ पे जो है हमारी डार्सी लुइस समझ जाती है कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाली है, क्योंकि वांडा अब ये बात जान चुकी है कि हमारी जो मोनिका रैम्बो का कैरेक्टर है जेराल्डीन, वो कहीं और से आया है। लेकिन जैसे ही वो उसको फेंकने वाली होती है वो सीन दोबारा काट दिया जाता है और डार्सी इस बात को पकड़ लेती है कि कोई ना कोई इस चीज को कंट्रोल कर रहा है, कोई ना कोई तो कंट्रोल कर रहा है, लेकिन वो कौन है हमें नहीं पता। वो दो तीन बार रिवाइंड करने की कोशिश करती है, लेकिन वो सीन जिसमें हमारी वांडा, हमारी जो जेराल्डीन का कैरेक्टर है मोनिका रैम्बो को बाहर फेंकती है, वो सीन देखा है नहीं जाता। और यहाँ पे इस बात को डार्सी लुइस पकड़ लेती है कि कोई ना कोई तो इस रियलिटी को कंट्रोल कर रहा है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है एक्चुअली में हुआ क्या था। हम देख सकते हैं वांडा अपनी पावर्स का इस्तेमाल करके जान चुकी है कि ये बंदी यहाँ की नहीं है, यानी जेराल्डीन एक्चुअली में यहाँ की नहीं है, और वो अपनी पावर्स का इस्तेमाल करके इसको बाहर फेंक देती है। और अब ये बात काफी ज्यादा जाहिर हो जाती है कि एक्चुअली में अब वांडा जो है वो ये बात जानती है कि विजन जिंदा नहीं है, क्योंकि अगला सीन जो आने वाला है वो इतना डरावना, इतना जंप स्केयर वाला है, मैं भी थोड़ा सा डर गया था। वो ये है कि जैसे ही वांडा जो जेराल्डीन का कैरेक्टर मोनिका रैम्बो उसको बाहर फेंकती है, तभी विजन आके पूछता है कि डार्लिंग वो कहाँ गई। और हम देख सकते हैं कि जैसे ही वांडा मुड़ती है तब वो देख सकते हैं कि विजन एक्चुअली में डेड है, यानी वही सीन जो हमने इन्फिनिटी वॉर में देखा था, सेम वैसे ही शक्ल, उसके दिमाग से माइंड स्टोन निकला हुआ है, वाइट उनकी खोपड़ी उसकी फटी हुई है और वो पूरा पूरा वाइट हो रखा है। और यहाँ पे वांडा थोड़ी सी डर जाती है, लेकिन अगले सीन में ही जो विजन है वो बिल्कुल सही हो जाता है। तो इस रियलिटी को कंट्रोल करने के लिए वांडा जिम्मेदार है और वांडा को कंट्रोल करने के लिए कोई और जिम्मेदार है मेरे हिसाब से, और वही है जो कि इस रियलिटी को कंट्रोल करता रहता है। लेकिन वांडा इस बात को बुला देती है और विजन को कहती है कि कोई बात नहीं, ये हमारा घर है, हम साथ रहेंगे। उसके बाद हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है जहां पे हमारी मोनिका रैम्बो आके गिरी है और वो स्वॉर्ड के एजेंट को बताती है कि सब कुछ किया है वांडा ने, वांडा ने किया है सब कुछ। यानी हमें ऑडियंस को बताया जाता है कि एक्चुअली में जो जिम्मेदार है इन सबकी वो है वांडा। वापस से हमारा जो एक्सपेक्ट रेशियो है वो सेवेंटीज में हो जाता है और अगला एपिसोड हमें देखने को मिलेगा एपिसोड फाइव। इस एपिसोड के अंदर इतनी सारी चीजें में बताई गई हैं, फाइनली कुछ चीजों के आंसर में मिल चुके हैं और अकॉर्डिंग टू मोनिका रैम्बो सब कुछ वांडा कर दिया है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी वांडा को कोई और कंट्रोल कर रहा है और वो शायद हमें देखने को मिल सकता है अगले एपिसोड में। And I am really really excited guys. ये जो एपिसोड था इट वाज माइंड ब्लोइंग, मुझे बहुत अच्छा लगा। आप कमेंट सेक्शन बताना कि आपको कैसा लगा। तो thank you so much for watching this video guys. मुझे पता है ये वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई होगी, but we want to know everything about WandaVision, तो कोई बात नहीं, we can sacrifice our time also. Thank you so much again for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.